हेलो फ्रेंड्स, कैसे हैं आप सब? मैं हूं अर्चना और आप सबका मेरे चैनल पे स्वागत है। और आज मैं बनाने वाली हूं आटे का हलवा। और आटे का हलवा हम बहुत ही ज़्यादा टेस्टी बना के तैयार करेंगे। आपको बिल्कुल पता नहीं चलेगा कि आटे से बना है, बिल्कुल खोए जैसा टेस्ट आएगा हलवे से। और बहुत ही आसान तरीके से बनाएँगे हम इसे। तो चलिए हम आज की रेसिपी बनाना शुरू करते हैं। तो सबसे पहले मैं यहाँ पे रखी हूँ पैन, और पैन में हम डाल देंगे एक से दो चम्मच करीब जितना घी। और घी जब गर्म हो जाए तो इसके बाद हम इसमें काजू और बादाम को रोस्ट करेंगे। काजू और बादाम को रोस्ट करके डालने से हलवे में और भी ज़्यादा अच्छा सा टेस्ट आएगा। तो हमें इसे बहुत थोड़ी ही देर के लिए भूनना है, बहुत नहीं भूनेंगे इसे। तो बस इसे थोड़ी देर के लिए भून ले। इसमें जैसे ही थोड़ा थोड़ा सा कलर चेंज होने लगेगा, बस हम इसे निकाल लेंगे। आप चाहें तो इसमें किशमिश वगैरह भी डाल सकते हैं, लेकिन मैं सिर्फ काजू और बादाम ही डाली थी, किशमिश नहीं डाली हूँ। ये देखिए भुन गया है ड्राई फ्रूट्स अच्छे से। तो चलिए अब हम इसे निकाल लेते हैं। और इसे निकालने के बाद मैं यहाँ पे फिर से पैन में घी डाल रही हूँ। और घी जब गर्म हो जाए उसके बाद हम डाल देंगे इसमें गेहूँ का आटा। तो मैं यहाँ पे एक कप आटा ली हूँ। और बस अब हमें इसे अच्छे से भून लेना है। और हम आटे को लो फ्लेम पे भूनेंगे, हाई फ्लेम पे नहीं भूनेंगे, नहीं तो आटे जलने लगेंगे नीचे से। तो इसीलिए हमें लो फ्लेम पे धीरे धीरे से इसे भून लेना है। और लगातार इसे चलाते रहें ताकि नीचे से जले ना। और मैं यहाँ पे आटे को भूनने के लिए करीब आधी कटोरी घी डाली हूँ। चम्मच से नापेंगे तो करीब चार से पाँच चम्मच होंगे घी। तो मैं अभी स्टार्टिंग में इतना ही डाली थी, फिर जैसे जैसे आटा भूनते जाएँगे हम बीच बीच में थोड़ा थोड़ा करके और घी डालेंगे इसमें। और ये देखिए आटे का हल्का हल्का सा कलर भी चेंज होने लगा है। तो बस इसी तरह से इसे लगातार चलाते रहना है हमें ताकि जले ना। और धीरे धीरे जैसे ही आटा भूनने लगेगा तो इसमें से अच्छी सी सौंधी सौंधी सी खुशबू आने लगेगी। और मैं यहाँ पे फिर से एक से दो चम्मच करीब जितना घी और डाल दे रही हूँ। और अगर आप इस टाइम पे घी नहीं डालना चाहते हैं तो भी कोई बात नहीं, हम जितना पहले डाले थे उतने घी में भी आराम से बनाया जा सकता है। तो मैं यहाँ पे बीच में थोड़ा सा और डाल दी हूँ और फिर हम लास्ट में थोड़ी सी और डालेंगे, जिससे कि हमारे हलवे का कलर और भी ज़्यादा अच्छा आ जाएगा। और ये देखिए आटा लगभग भून चुका है। तो बस इसे हम थोड़ी देर के लिए और भून लेंगे ताकि इसका कलर और चेंज हो जाए।
और ये देखिए आटा भून गया अच्छे से और इसमें से अच्छे से सौंधी सी खुशबू आ रही है। तो अब मैं यहाँ पे डाल दे रही हूँ चीनी और मैं यहाँ पे आधा कप चीनी डाली हूँ क्योंकि हम आटा एक कप डाले थे तो मैं उसका आधा ही डाल रही हूँ। तो आप जितना मीठा खाते हो उस हिसाब से आप चीनी कम या ज़्यादा कर सकते हैं। और चीनी डालने के बाद हम इसे एक से दो मिनट के लिए और भून लेंगे। तो मैं इसमें डायरेक्ट चीनी डाल दी हूँ, आप चाहें तो चाशनी बना के भी डाल सकते हैं, लेकिन इस तरीके से भी हलवा बहुत टेस्टी बन जाता है। तो मुझे चाशनी बनाना ज़रूरी नहीं लगा था तो मैं डायरेक्ट ऐसे ही बना रही हूँ। और इसे एक से दो मिनट भूनने के बाद अब मैं यहाँ पे डाल दे रही हूँ दूध और मैं इसमें पानी नहीं डाल रही हूँ, मैं इसमें दूध ही डालूँगी। और यही एक हमारा सीक्रेट है जिससे हमारे हलवे का टेस्ट बिल्कुल खोए जैसा लगेगा। और अभी मैं एक कप दूध डाली हूँ और इसे अच्छे से मिक्स करने के बाद जब ये दूध थोड़ा सूख जाए तो उसके बाद हम इसमें फिर से आधे कप दूध डाल देंगे। तो मैं यहाँ पे एक कप पहले डाली हूँ, तो आप चाहें तो एक कप ही डाल सकते हैं, लेकिन मैं इसमें थोड़ा सा और डाली थी ताकि इसका टेस्ट और भी ज़्यादा अच्छा आए, बिल्कुल खोए जैसा टेस्ट हो जाएगा इसका, क्योंकि हम इसमें दूध डाल रहे हैं इतना सारा। और दूध अच्छे से मिक्स हो गया है हलवे में, तो मैं यहाँ पे आधा कप दूध और डाल रही हूँ और इसे भी हम अच्छे से फिर से मिक्स कर लेंगे। और ये देखिए यहाँ पे अब अच्छे से हलवे मिक्स हो गया, तो मैं यहाँ पे डाल दे रही हूँ ड्राई फ्रूट्स जो हम पहले ही भून के रखे थे और थोड़ा सा मैं यहाँ पे तीन से चार इलायची कूट के डाली थी। और बस हम इसे थोड़ी देर के लिए और भून लेंगे। और मैं अब यहाँ पे डाल रही हूँ एक चम्मच और घी, जिससे कि हमारे हलवे का कलर और टेस्ट और भी ज़्यादा अच्छा हो जाएगा। और लास्ट में ये इस टाइम पे घी डालना ज़रूरी है, क्योंकि हम लास्ट में डालेंगे, इसी से हमारा हलवे में टेस्ट और खुशबू इसका और भी ज़्यादा अच्छा हो जाएगा। तो इस टाइम पे आप ज़रूर डालें, आप स्टार्टिंग में थोड़ा सा कम डाल सकते हैं, लेकिन इस टाइम पे एक बार ज़रूर डाल दीजिएगा घी। और बस इसी तरह से हम इसे एक से दो मिनट के लिए और भून लेंगे। और आप लोग को वीडियो अच्छी लगी हो तो लाइक ज़रूर कर दीजिएगा, मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिएगा और ज़्यादा से ज़्यादा लोगों को शेयर करिएगा और कमेंट करके ज़रूर बताइएगा आप लोगों को हलवे की रेसिपी कैसी लगी। और ये देखिए हमारा हलवा बिल्कुल तैयार हो गया है। तो आप इसे और भी ज़्यादा ड्राई बनाना चाहते हो तो इसे थोड़ी देर के लिए और भून लें, लेकिन मैं इसी तरह से थोड़ा सा इसे गीला रखना चाहती हूँ तो बस ऐसे ही छोड़ रही हूँ। और अब हम कर देंगे गैस को बंद। चलिए अब हम इसे गर्मा गर्म प्लेट में सर्व करते हैं। तो मैं यहाँ पे एक प्लेट में हलवा निकाल ले रही हूँ और हलवा निकालने के बाद हम इसके ऊपर से थोड़ा सा घी और डाल देंगे और इसके ऊपर से फिर से हम थोड़ा सा बारीक कटा हुआ ये ड्राई फ्रूट्स डाल देंगे। मैं थोड़ा सा बचा के रख ली थी इसके लास्ट में डालने के लिए। और ये देखिए टेस्टी गर्मा गर्म हलवा बन के तैयार है। तो सर्व करें, एंजॉय करें, फिर मिलेंगे अच्छे से वीडियो के साथ। तब तक के लिए बाय बाय, टेक केयर।